गुड मॉर्निंग सेकंड क्लास हमने जो अपना चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट किया था वाटर इस चैप्टर का आज हम सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है? Water cycle the water on the earth is heated up continuously due to the heat of the sun जो पानी अर्थ पर होता है, वो सन की हीट की वजह से क्या होता है बार बार गर्म होता रहता है, ठीक है? और फिर वो जो है क्या हो जाता है इवेपोरेट हो जाता है। वाष्प में यानी गैस में चेंज हो जाता है। जब पानी गर्म करते हैं, आपने देखा होगा ना, ऊपर धुआँ होने लगता है। आपको स्मोक थोड़ा सा हल्का दिखता होगा तो वही जो है क्या हो जाता है वाटर इवेपोरेट हो जाता है। It changes to water vapour by a process called evaporation इसमें क्या होता है, जब पानी गर्म होता है तो वो जो पानी है वो गैस में चेंज हो जाता है, ठीक है? और इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं evaporation all this water vapour rises up in the air यही सारा पानी जो है फिर ऊपर जाता है it begins to cool and form clouds और जब ऊपर ये पानी गर्म होकर जब ऊपर जाता है, ऊपर की तरफ़ जाता है तो वहाँ पे ठंडा होने के बाद ये क्लाउड्स बनाता है, बादल बादल क्रिएट करता है, ठीक है? This process is called condensation उसके बाद जो पानी है, वो जो गैस है, वो जब क्लाउड क्रिएट करता है तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है? Condensation when the clouds become too heavy जब पानी, जो बादल है, वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं the water falls on the earth as rain उसके बाद जो है, जब बादल भारी हो जाते हैं तो फिर वो जो है वाटर के रूप में जो है पानी वो नीचे आ जाता है। हेल और स्नो और जो पहाड़ी इलाके होते हैं, वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई मतलब बहुत ज़्यादा होता है तो इस वजह से जो है वहाँ पे जो बारिश है वो पानी के रूप में ना होकर स्नो के रूप में भी होती है, यानी बर्फ़ के रूप में। This is called precipitation precipitation ठीक है? तो इस वजह से जो है uh, ये जो प्रोसेस है ये चलता रहता है वाटर साइकिल का। यहाँ पे अब ये पिक्चर दी है, इसके थ्रू मैं आपको समझाती हूँ। जैसे बारिश हुई, ठीक है? तो पानी जो है वो रिवर या लेक में गया। अब वो जो रिवर और लेक में जो वाटर है, वो सन की हीट की वजह से क्या हो रहा है वो वाटर इवेपोरेट हो जाता है। आसमान में जाकर वो क्या बनाता है? क्लाउड बनाता है, ठीक है? फिर जब क्लाउड ये बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं, फिर वापस बारिश होती है, ठीक है? तो ये प्रोसेस ऐसे ही चलता रहता है, ठीक है? बारिश हुई, वो पानी जो है लेक के रिवर में गया, फिर जो है सन की हीट से वो वाटर क्या हो गया? इवेपोरेट हो गया, फिर वापस आसमान में चला गया, क्लाउड बन गया, फिर वापस बारिश हो गई। तो ये वाटर साइकिल ऐसे ही रिपीट, ये जो वाटर साइकिल ऐसे ही रिपीट होता रहता है, चलता रहता है। This rain water gets this rain water gets collected in rivers ponds and lake और यही जो रेन वाटर है वो रिवर लेक पॉन्ड लेक में वापस कलेक्ट होता है। Again with the heat of the sun this water rises to form clouds और जैसे ही वापस सन की जो हीट है वो इस वाटर पे पड़ती है तो वापस जो है वो वाटर क्लाउड्स बनाने के लिए आसमान में चला जाता है। This continuous process is called the water cycle और यही जो लगातार चलने वाला प्रोसेस है, इसी को इसी को क्या कहते हैं हम? वाटर साइकिल ठीक है तो अभी हमने वाटर साइकिल के बारे में पढ़ा, अब हम वाटर पॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। पॉल्यूशन आपको पता है क्या होता है? प्रदूषण। Mixing of dirty water from agriculture Agricultural fields and factories with the rivers ponds that makes the water unfit for use it is called water pollution. जो गंदा पानी होता है, जब हम पानी में उस गंदे पानी को डाल देते हैं, जो फैक्ट्रीज़ होती हैं वो अपना जो है जो भी कचरा होता है, गार्बेज होता है, जब वो पानी में डालती है तो वो पानी क्या हो जाता है, रिवर या लेक का पानी पॉल्यूटेड हो जाता है, ठीक है, वो पीने जो है पीने के लायक नहीं रहता। पॉल्यूटेड वाटर में mix with the water that reaches our home, और यही जो पॉल्यूटेड वाटर है ये शायद उस पानी के साथ मिल जाए जो हमारे घर तक पहुँचता है। When we consume this polluted water we fall ill, और जब हम इस पॉल्यूटेड वाटर का यूज़ करते हैं तो फिर हम जो है बीमार हो सकते हैं, ठीक है। This is like diarrhoea, dysentery, cholera, jaundice spread due to the due to dirty water, ठीक है। तो डायरिया और जो है क्लोरिया, जॉन्डिस, ये ऐसी ऐसी बीमारियां हैं जो गंदे पानी का यूज़ करने की वजह से होती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो हम वाटर पॉल्यूशन खुद करते हैं इसका नुकसान हमें जो है खुद होने लगता है जब ये वाटर पॉल्यूशन का यूज़ हमें करना पड़ता है, ठीक है। पॉल्यूटेड वाटर का यूज़ हमको करना पड़ता है, ठीक है। तो इसीलिए जो हमें वाटर पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए, पानी को या वेस्ट नहीं करना चाहिए, ना ही उसे गंदा करना चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर फिनिश होता है।